जैसे कि बच्चों मैंने आपको क्लास में फर्स्ट लेसन पूरा कंप्लीट करा चुका हूँ और समझा भी दिया है। तो इसके क्वेश्चन आंसर रह रहे थे, ऑब्जेक्टिव रह रहे थे, जो आज मैं इसको करा रहा हूँ, आप अच्छे से इनको देख के फिल कर लेना अपनी अपनी नोटबुक में। तो जो फर्स्ट क्वेश्चन है ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन, यानी कि सही ऑप्शन पर हमें ऑप्शन दे रखे हैं और सही वाले ऑप्शन पर हमें सही राइट का निशान लगाना है। तो tick the correct option. Question number one में who can work non stop without getting tired, यानी कि कौन है जो बिना थके बिना रुके कंटिन्यू लगातार वर्क करता रहता है। आदमी, ऑप्शन दे रखे मैन आदमी या कंप्यूटर या नन ऑफ दम, यानी कि इनमें से कोई नहीं। तो मैं क्लास में बताया था कौन होता है जो बिना थके बिना रुके काम करता रहता है, बिना टायर्ड, कंप्यूटर। तो इसका सही ऑप्शन होगा कंप्यूटर। नेक्स्ट क्वेश्चन है कंप्यूटर इज वर्थलेस विदाउट, यानी कि कंप्यूटर बिना काम का है, बिना यानी कि काम नहीं कर सकता, किसके बिना, वाटर के, पानी के बिना, इलेक्ट्रिसिटी के बिना और फूड के बिना। तीन ऑप्शन दे रखे हैं इसमें। तो कंप्यूटर कैसे वर्क करता है, कैसी डिवाइस है, इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस है। क्यों? क्योंकि वो लाइट से चलता है, इसलिए ये अगर लाइट नहीं होगी तो कंप्यूटर कैसा होगा, वर्थलेस। तो इसका ऑप्शन सेकंड ऑप्शन सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है computer has very high, computer has very high speed, accuracy, both of them, यानी computer has very high, computer के पास जो है बहुत ज़्यादा हाई है, क्या है, स्पीड। तो कंप्यूटर की स्पीड कैसी होती है, हाई होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है what does a computer needs to do its work, what does a computer needs to do its work, computer को काम करने के लिए किस चीज़ की ज़रूरत होती है। ह्यूमन टच, आदमी के टच करने से कंप्यूटर को, ब्रेन दिमाग की, या इंस्ट्रक्शन। तो कंप्यूटर काम करने के लिए इंस्ट्रक्शन की ज़रूरत होती है। क्वेश्चन है, अब नेक्स्ट क्वेश्चन आया कि who can not take its own decision, कौन अपने आप अपना डिसीजन नहीं ले सकता, आदमी नहीं ले सकता या कंप्यूटर या बोथ ऑफ देम या दोनों। तो इनमें से कौन है जो अपना डिसीजन नहीं ले सकता, यानी कि कंप्यूटर। कंप्यूटर के अंदर एक ही कमी है कि वो डिसीजन नहीं ले सकता, ना ही सोच सकता। अब सेकंड क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर सेकंड है फिल इन द ब्लैंक्स, यानी कि जो रिक्त स्थान है उनको फिल करना है, भरना है। तो इधर साइड में इन्होंने ऑप्शन भी दे रखे हैं और यहाँ आपको भरना है, क्या सही रिक्त स्थान के सामने सही वर्ड क्या आएगा। तो जैसे है एक कंप्यूटर नेवर, कंप्यूटर नेवर मतलब यानी एक computer never forgets any stored information. जो स्टोर इंफॉर्मेशन है इस कंप्यूटर के अंदर सेव हैं, उन इंफॉर्मेशन को कंप्यूटर कभी भी फॉरगेट नहीं कर सकता, कभी भी नहीं भूल सकता। है कि एक computer can not take any, यानी कंप्यूटर नहीं ले सकता, यानी कोई भी, इसका आएगा डिसीजन, कोई भी आएगा डिसीजन, क्योंकि एक computer can not take any decision on its own, अपने आप कोई भी कंप्यूटर डिसीजन नहीं ले सकता जब तक कोई इंसान, आदमी, ह्यूमन कुछ ना कहे। एक कंप्यूटर, नेक्स्ट है, एक computer can not work without, computer बिना विदाउट यानी कि काम नहीं कर सकता, विदाउट किसके, इंस्ट्रक्शन के, जो भी बताया इंस्ट्रक्शन यानी कि नंबर थ्री। तो कंप्यूटर को काम करने के लिए इंस्ट्रक्शन की ज़रूरत पड़ती है, बिना इंस्ट्रक्शन के कंप्यूटर काम नहीं कर सकता। नेक्स्ट क्वेश्चन है, a computer does not have any feeling and emotion, number four में। ऐसे computer is useless without, computer useless है विदाउट किसके, इलेक्ट्रिसिटी। अगर लाइट नहीं होगी तो कंप्यूटर नहीं काम करेगा, तो कंप्यूटर बिना लाइट के कंप्यूटर कैसा है, useless. Next last, a computer can not get tired, computer काम करते करते ये फिलिंग the blanks और ऑब्जेक्टिव कंप्लीट हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थ्री, क्या है क्वेश्चन नंबर ए है, who is superior man और कंप्यूटर, यानी कंप्यूटर और मैन में, आदमी में कौन सुपेरियर है। Give reason to support your answer, और दो रीजन दीजिए वो क्यों सुपेरियर है। तो आंसर है computer is super superior than man, यानी कि कंप्यूटर क्या है, जैसे कि हमने लेसन में पढ़ा था कि आदमी में और इंसान में कौन सुपेरियर है, कंप्यूटर। कंप्यूटर ज़्यादा सुपेरियर है, बेटर काम करता है, अच्छा काम करता है। तो क्या है, computer is superior than man because, क्योंकि फर्स्ट रीजन है computer has very high speed, computer की जो स्पीड है वो कैसी है, वेरी हाई है, वो तेज़ होती है अकॉर्डिंग टू मैन। नेक्स्ट,
कंप्यूटर हमेशा जो है सही रिजल्ट
देता है। अब question number second, question number second आता है,
क्वेश्चन नंबर सेकेंड है mention any three difference between man and computer, यानी कि आदमी और कंप्यूटर के तीन डिफरेंस लिखिए।
फर्स्ट है जैसे computer can not tired but man tired, computer जो है लगातार कंटिन्यू काम करता रहता है और थकता नहीं है, चौबीस घंटे भी काम करता रहता है, चौबीस घंटे लगातार कंटिन्यू। बट अगर आदमी ज़्यादा देर तक काम करता रहता है तो वो थकान महसूस करने लगता है, थक जाता है। ये first difference. Second difference, computer has very high speed but man not, यानी कंप्यूटर की स्पीड है वो बहुत ही हाई है, जो काम इंसान कई घंटों में कर सकता है कंप्यूटर उसको सेकंडों में कर लेता है।
नेक्स्ट है computer can not take any decision but man can take any decision, यानी कंप्यूटर जो है कोई भी डिसीजन नहीं ले सकता। इमोशनल और डिसीजन कंप्यूटर नहीं ले सकता। कंप्यूटर जो है आदमी पे ही डिपेंड रहता है, ह्यूमन पर, बट मैन जो है वो डिसीजन ले सकता है। Question number C, can computer solve problem like our brain? क्या कंप्यूटर हमारे दिमाग की तरह कोई भी प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकता है? जी नहीं, क्योंकि कंप्यूटर के अंदर डिसीजन लेने की क्षमता नहीं होती, फीलिंग की क्षमता नहीं है। तो कंप्यूटर जैसे जिस तरह से हम अपने दिमाग से किसी भी क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं तो कंप्यूटर नहीं कर सकता। Computer can not solve problem like our brain because it's have not emotion and decision. तो ये फर्स्ट लेसन कंप्लीट हो चुका है, इसको आप अच्छे से नोट कर लीजिएगा।